Welcome to Sociology Classes. आज हम डिस्कस करने वाले हैं Media and democracy के बारे में। डेमोक्रेसी एक ऐसा सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट है जहां पर लोगों के द्वारा ही गवर्नमेंट को चुना जाता है। डेमोक्रेसी यानी कि लोकतंत्र, जहां पर लोगों की ही गवर्नमेंट होती है। जब हम डेमोक्रेसी की बात करते हैं तो डेमोक्रेसी का बेसिकली थ्री पिलर है। ये ज़्यादातर जो देश है वहाँ पर तीन पिलर को ही माना जाता है, लेकिन हम India में डेमोक्रेसी के चार पिलर को मानते हैं। चार पिलर यानी कि चार स्तंभ को मानते हैं: लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी और Media. लेजिस्लेचर यानी कि जिसको हम विधायिका कहते हैं, ये हमारे लिए लॉज तैयार करती है, यानी कि ये लॉज क्रिएट करती है। जो एग्जीक्यूटिव है यानी कि कार्यपालिका, वो हमारे लिए लॉज इंप्लीमेंट करती है। और जो जुडिशरी है यानी कि न्यायपालिका, वो हमारे लिए लॉज अच्छी बनी है कि बुरी बनी है, लोग इसको पालन कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, यानी कि कोर्ट्स है जो हमें ये सारे लॉज को इम्प्लीमेंट करने में मदद करती है। और जो आखिरी स्तंभ है Media, जिसको आज हम डिस्कस करने वाले हैं, ये भी डेमोक्रेसी के लिए बहुत एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, एक इम्पॉर्टेंट पिलर है जिसके ऊपर खड़ा होकर हमारा डेमोक्रेसी चलता है, जो बेसिकली गवर्नमेंट और लोगों के बीच में एक डोर की जैसे काम करती है। इन दोनों के बीच में जो कम्युनिकेशन है, इंटर रिलेशनशिप तैयार करता है, वो करता है हमारा Media. आज के क्लास में हम बेसिकली कौन सी चीज़ों को डिस्कस करने वाले हैं, हम पहले देखेंगे कि डेमोक्रेसी और Media में क्या रिलेशनशिप है, फिर देखेंगे role of media in democracy, यानी कि एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में Media का क्या रोल होता है। फिर हमारे डेमोक्रेसी के रिलेटेड जो पब्लिक पॉलिसीज है, यानी कि लोगों के भलाई के लिए जो पॉलिसीज बनाई जाती है वो क्या है, ये देखेंगे। और फिर उसके साथ Public policy making में Media का क्या रोल है ये भी हम देखेंगे। और आखिर में देखेंगे कि हमारा जो आज टाइम टू टाइम Media और Media का जो रोल और इफेक्ट में चेंजेस आए हैं, प्रीवियस टाइम से आज के टाइम पे जो भी चेंजेस है, बदलाव है, ये सारे चीज़ें किस तरीके से अलग-अलग स्टेजेस में हुई है, इसको भी जानने की कोशिश करेंगे। अगर आप मेरे क्लासेस में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को Like और शेयर ज़रूर करना, क्योंकि शेयरिंग is caring. इस चैनल पे आपको एजुकेशनल बहुत सारे वीडियोस मिलेंगे। यहाँ पर बहुत सारे प्लेलिस्ट है, आप लोग प्लेलिस्ट से स्टडी कर सकते हो, आपको चीज़ें ढूंढने में मदद मिलेगी। तो चलिए आज का ये जो क्लास है ये हम शुरू करते हैं।
हम पहले देखते हैं ये डेमोक्रेसी बेसिकली है क्या। ये democracy is a government of the people, for the people and by the people. यानी कि डेमोक्रेसी एक ऐसा गवर्नमेंट है जहां पर गवर्नमेंट को लोगों के द्वारा चुना जाता है, वोटिंग के द्वारा, और वो गवर्नमेंट होता है उन लोगों के लिए ही। डेमोक्रेसी और Media जो है ये दोनों इंटर रिलेटेड है। जब भी हम किसी कंट्री का डेवलपमेंट का प्रोसेस की बात करते हैं तो वहाँ पर ये दोनों एलिमेंट्स डेमोक्रेसी और Media एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। यहाँ पर जब भी गवर्नमेंट कोई काम करती है उसका रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ को समझाना, गवर्नमेंट अच्छा काम कर रही है क्या बुरा काम कर रही है, ये सारी चीज़ें समझाने का दायित्व होता है Media का। Media ही लोगों और गवर्नमेंट के बीच में रिलेशन का काम करती है। ये जो डेमोक्रेसी है, यहाँ पर कौन रूल करेगा, कौन शासन करेगा, कौन सा गवर्नमेंट होगा, ये चुनती है उसके लोग, उस डेमोक्रेटिक कंट्री के लोग। यहाँ पर लोग अपनी वोटिंग राइट्स के द्वारा वोटिंग बूथ पे अपना जो आवाज़ है वो बताते हैं कि आ, वो कौन सी चीज़ चाहते हैं। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ जानने वाली है कि ये जो चाहना, वो जो लोग हैं, जो भी अलग-अलग पार्टीज कॉन्टेस्ट करती है इस इलेक्शन के लिए, उनका जो आवाज़ है वो किस तरीके का बातें बता रहे हैं, वो कौन सी चीज़ें करना चाह रहे हैं, ये सारे चीज़ें लोगों तक कौन पहुंचाता है, ये सारे चीज़ों को, इन सारे इंफॉर्मेशन को पहुंचाता है Media. अलग-अलग तरीके का Media होता है, न्यूज़ Media हमारा न्यूज़पेपर होता है, टीवी, इंटरनेट, रेडियो, ये सारे अलग-अलग तरीके का Media है। हर तरीके का Media ही हमें कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। लेकिन जब हम डेमोक्रेसी की बात करते हैं तो डेमोक्रेसी के रिलेटेड जो चीज़ें हैं वो खासकर हमें न्यूज़ Media ही प्रोवाइड करता है। इस वजह से डेमोक्रेसी को बजाय रखने के लिए, डेमोक्रेसी के सर्वाइवल के लिए न्यूज़ Media एक बहुत इनडिस्पेंसिबल चीज़ है। और अगर एक कंट्री में बहुत बेहतर तरीके का न्यूज़ Media हो, अनबायस्ड न्यूज़ Media हो, तो वो कंट्री बहुत ही प्रोग्रेस जल्दी करती है। इस वजह से ये Media को फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी कहा जाता है। अब देखते हैं role of media in democracy. Democracy में Media का क्या-क्या रोल है। प्रोवाइडिंग इंफॉर्मेशन, यहाँ पर गवर्नमेंट्स क्या-क्या एक्टिविटीज़ कर रही है, गवर्नमेंट क्या-क्या एक्शंस कर रही है, ये सारे चीज़ों के बारे में लोगों तक इंफॉर्मेशन पहुंचाना का काम है Media का। और साथ-साथ लोगों का जो प्रॉब्लम्स है, लोग किस तरीके से सफरिंग में है, कहाँ पर क्या दिक्कतें चल रही है, कहाँ पर क्या प्रॉब्लम्स चल रही है, ये सारे चीज़ें भी बताना, गवर्नमेंट तक पहुंचाना का काम भी होता है हमारा Media का। इस वजह से Media जो है ये पीपल और गवर्नमेंट के बीच में एक लिंक के जैसा काम करता है, जो इंफॉर्मेशन एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचाता है।
फिर है acting as a watch dog, यानी कि यहाँ पर नज़र रखने की बात की जा रही है। Media यहाँ पर नज़र रखती है। अब ये किसके ऊपर नज़र रखती है? ये खासकर गवर्नमेंट के ऊपर क्रिटिकली नज़र रखता है कि गवर्नमेंट कौन सी चीज़ें कर रही है, कौन सी पॉलिसीज़ ला रही है, ये लोगों के लिए, आम जनता के लिए सही है कि गलत है, ये सारे चीज़ों के ऊपर क्रिटिकली नज़र रखता है Media. Media ही लोगों तक पहुंचाता है कि ये जो पॉलिसीज है ये सही है कि गलत है, ये सारे चीज़ें बताता है Media. इस वजह से Media नज़र रखने का काम भी करता है। ये पॉलिटिशियंस जो भी काम कर रहे हैं इसको क्वेश्चन करते हैं Media, और साथ-साथ उनका जो ओपिनियंस या फिर सक्सेस या फिर फेलियर जो भी चीज़ें होती है ये सारे चीज़ें लोगों तक पहुंचाती है, ये सारे बातें लोगों तक पहुंचाती है Media. फिर है ensuring a two way exchange of information, यानी कि यहाँ पर पब्लिक और गवर्नमेंट के बीच में जो भी इंफॉर्मेशन है इसको एक्सचेंज करने का काम करती है Media. और उसके साथ साथ सर्विंग ए चेकिंग फंक्शन, यानी कि यहाँ पर चेक करने की भी बात की जा रही है। यहाँ पर जो भी गवर्नमेंट है, जो भी इलेक्टेड पर्सन्स है, यानी कि जो एमपीज एमएलएज होते हैं, ये सारे लोग क्या कर रहे हैं, उन्होंने जो वादे किए थे वो निभा रहे हैं कि नहीं निभा रहे हैं, और जो लोग वोट देकर उनको लाए थे उनके साथ न्याय हो रहा कि नहीं हो रहा, ये सारे चीज़ों को चेक में रखता है, यानी कि देखरेख करता है Media. और इसके अकॉर्डिंग ही वो अपना रिपोर्ट्स तैयार करती है, वो न्यूज़ देती है। अब देखते हैं Democracy में एक जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है Public policy. Public policy यानी कि लोगों के पब्लिक इंटरेस्ट के लिए जब कोई पॉलिसी तैयार की जाती है, लोगों के भलाई के लिए जो पॉलिसी तैयार की जाती है उसको कहा जाता है Public policy. Public policy अलग-अलग फील्ड्स में एक्सरसाइज किया जाता है, अलग-अलग जगह पर इंप्लीमेंट किया जाता है। जैसे नेशनल गवर्नमेंट लेवल पे भी इंप्लीमेंट किया जा सकता है, स्टेट गवर्नमेंट, म्यूनिसिपैलिटी, पंचायत, ये सारे जगहों पर ये इंप्लीमेंट किया जाता है। ये बेसिकली पब्लिक इंटरेस्ट के ऊपर डिपेंड करता है कि वो कौन सी जगहों पर पब्लिक पॉलिसीज़ को, अलग-अलग तरीके का पॉलिसीज़ को इंप्लीमेंट करेगी। अब Democracy में ये पब्लिक पॉलिसीज़ का इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा है। ये पब्लिक पॉलिसीज़ हम health sector, social welfare, media, defence, agriculture, ये सारे सेक्टर में देखते हैं। इसके वजह से बहुत सारे लोग इसके द्वारा अफेक्टेड होते हैं। इसमें से पॉजिटिव इफेक्ट भी हो सकता है और नेगेटिव इफेक्ट भी हो सकता है। अब ये जो पब्लिक पॉलिसीज तैयार कर रही है सरकार, इसका पॉजिटिव इफेक्ट है कि नेगेटिव इफेक्ट है, ये सारे चीज़ें ध्यान रखती है Media.
Media ही लोगों तक पहुंचाती है कि ये सारे पॉलिसी जो तैयार है ये गवर्नमेंट का किस एम से तैयार हुए हैं, ये लोगों को बताती है। और साथ-साथ गवर्नमेंट ने जो पॉलिसीज इंप्लीमेंट की है उसके द्वारा लोगों को फ़ायदा हो रहा है कि नुकसान हो रहा है, ये सारे चीज़ें गवर्नमेंट तक, ये सारे बातें गवर्नमेंट तक पहुंचाती है ये Media. इस वजह से Media का रोल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारा Public Policies तैयार करने के वक्त भी। अब देखते हैं the role of media in the policy making, यानी कि जब भी Public Policy तैयार होती है, इस Public Policy बनाने के वक्त ये Media का क्या रोल है। यहाँ पर हम दो तरीके का रोल देख सकते हैं। एक रोल है जहाँ पर इन्फ्लुएंसेस द पॉलिसी मेकर, यानी कि जो भी लोग पॉलिसी तैयार कर रहे हैं Media उनको इन्फ्लुएंस करता है। जो भी वेरियस ग्रुप्स है, जो भी पावरफुल ग्रुप्स होते हैं या फिर जो भी लोगों के ओपिनियन होते हैं, ये सारे ओपिनियन पॉलिसी मेकर तक पहुंचाता है Media. जैसे important educationist, journalist, expert, political parties का जो बा-, बात है, फिर रिलीजियस लीडर्स, वर्कर, पीजेंट्स, ये सारे लोगों के बातें, वेरियस ग्रुप्स के बातें गवर्नमेंट तक पहुंचाती है Media. इस वजह से Media पॉलिसी मेकर को इन्फ्लुएंस करती है कि वो लोग किस तरीके का पॉलिसी बनाए। अगर वो लोग पॉलिसी बनाएंगे तो कौन सा ग्रुप फायदे में रहेगा, कौन सा ग्रुप नुकसान में रहेगा, ये सारे ओपिनियन देता है Media. फिर दूसरी तरफ ये Media पॉलिसी मेकर को प्रेशराइज करती है, यानी कि अगर वो लोग पब्लिक इंटरेस्ट के लिए कोई काम नहीं कर रहे हैं, पब्लिक्स का क्या डिमांड है, पब्लिक्स का क्या ओपिनियन है, ये सारी चीज़ें वो लोग अपनी डिबेट और एजुकेटेड जो मासेस है उनके बीच में बात कराकर ये सारी चीज़ें देखती है कि कौन सा चीज़ पब्लिक इंटरेस्ट के लिए सही है। इस तरीके से Media गवर्नमेंट को प्रेशराइज करती है कि एक अलग तरीके का पॉलिसी बनाने के लिए कि कौन सा पॉलिसी सही होगा लोगों के लिए। इस वजह से पॉलिसी मेकिंग में Media का रोल भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब देखते हैं role and effect of media. ये टाइम टू टाइम हमारा जो Media है ये किस तरीके से चेंज हुआ है, इसका क्या इवोल्यूशन है, ये हम थोड़ा जानने की कोशिश करते हैं। हम अगर change in role of media की बात करें, इसको हम बेसिकली तीन हिस्सों में बांट सकते हैं। पहला है अर्ली डेज, फिर है मॉडर्न डेमोक्रेसीज और फिर आता है हमारा न्यू Media टेक्नोलॉजीज। हमारा Media पहले जब स्टार्ट हुआ था यानी कि अर्ली डेज में था, वहाँ पर स्टार्टिंग में सिर्फ हम प्रिंटिंग प्रेसेस का इन्वेंशन देखते हैं। प्रिंटिंग प्रेस का इन्वेंशन के द्वारा हमारा ये Media स्टार्ट हुआ था, जहाँ पर लोगों तक लोगों तक बातें पहुंचाई जाती थी। यहाँ पर हमारा पहले ज़माने से ही, जब से ये प्रिंटिंग प्रेस स्टार्ट हुआ है उस टाइम से ही प्रेस और पॉलिटिक्स का बहुत इम्पोर्टेंट एक क्लोज रिलेशन था। ये बेसिकली स्टार्ट हुआ था हमारे यूरोप में, जहाँ पर इमरजेंस ऑफ डेमोक्रेसी हम देखते हैं। वहाँ पर प्रिंटिंग प्रेसेस का बहुत इंपॉर्टेंट रोल था ये डेमोक्रेसी में। और साथ साथ हमारा जो वर्ल्ड में रिवोल्यूशन आया था, खासकर जो एनलाइटनमेंट आया था, वहाँ पर जो रिवोल्यूशन आया था, लोगों में जो चेतना जगी थी, जो रेनेसा आया था, ये सारे पीरियड में ये प्रिंटिंग प्रेसेस का इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा था। वहाँ पर जो भी इम्पोर्टेंट थिंकर्स थे, जैसे जे एस मिल, हॉब्स, रोसो, मॉन्टेस्की, ये सारे जो थिंकर्स फिलोसोफर थे, इनका जो थॉट प्रोसेस है ये लोगों तक किस तरीके से पहुंचता था, ये सारी चीज़ें लोगों तक पहुंचती थी प्रिंटिंग प्रेसेस के द्वारा। प्रिंटिंग प्रेसेस में ये सारे चीज़ें छपती थी, बुक के हिसाब से चीज़ें सारी छपती थी, तभी जाकर लोगों तक इनका जो रिवोल्यूशनरी थॉट प्रोसेस है, हमारा सोसाइटी किस तरीके से बदल रहा है, सोसाइटी में कौन सी चीज़ सही है गलत है, ये सारी चीज़ें हम तक आकर पहुंचती थी। बेसिकली अगर हम सिंपली समझने की कोशिश करें तो जो अर्ली टाइम में हम जब Media की बात करते हैं थे, वो अनबायस थी, वो सारे पॉजिटिव चीज़ें यानी कि जो सही है वही चीज़ों को सिर्फ दिखाता था, वही चीज़ें लोगों तक पहुंचाता था। लेकिन धीरे धीरे हम ये चीज़ में भी बदलाव देखते हैं। फिर आता है हमारा मॉडर्न डेमोक्रेसी सिस्टम, जहाँ पर टेक्नोलॉजी और थोड़ा एडवांस हुआ, जहाँ पर हम न्यूज़पेपर के साथ साथ रेडियो, टेलीविज़न, ये सारे चीज़ें भी देखते हैं। यहाँ पर डेमोक्रेसी और Media का रिलेशन और ज़्यादा पावरफुल होने लगा। यहाँ पर जो भी इलेक्शन कैंपेनिंग है, यानी कि जो भी पॉलिटिकल कैंडिडेट्स है, वो Media को यूज़ करने लगे अपने एजेंडा को लोगों तक पहुंचाने के लिए। गवर्नमेंट ऑफिशियल्स भी, पॉलिटिकल कैंडिडेट्स भी, हर कोई अपना एजेंडा को बाकी लोगों तक पहुंचाने के लिए Media का यूज़ करने लगे। फिर धीरे धीरे ये जो Media है ये और पावरफुल होते गया। यहाँ पर लोग अपने जो पब्लिक पॉलिसीज है इसको शेप करने के लिए भी यूज़ कर रहे थे, कैंपेनिंग, गवर्नमेंट को चलाने के लिए, लोगों का आइडिया बाकी लोगों तक पहुंचाने के लिए भी ये Media का यूज़ होता था। आज भी हम ये सारे चीज़ें देखते हैं। इसके वजह से ये जो Media है इसमें भी हम बहुत ज़्यादा बदलाव देखते थे और इसके वजह से भी बहुत सारे चैलेंजेस हम फेस करते हैं।
यहाँ पर बेसिकली जो Media में बदलाव हुआ था मॉडर्न डेमोक्रेटिक टाइम्स में, यहाँ पर जो Media था वो ज़्यादातर बायसनेस में दबी हुई थी, यानी कि यहाँ पर Media बहुत ही बायस्ड है। यहाँ पर जो भी चीज़ें हैं, जो भी इंफॉर्मेशन है, इसको तोड़ मरोड़ के अपने हिसाब से जो भी लोगों को फेवर करता है वो Media उनके हिसाब से ये प्रेजेंट करता था। खासकर हम मॉडर्न डेमोक्रेटिक टाइम्स में देखते हैं कि जो Media है, Media खासकर पॉलिटिकल पार्टीज किसी ना किसी एक पॉलिटिकल पार्टी को वो रिप्रेजेंट करती थी, या फिर जो जिनके पास पैसा है, जो बड़े-बड़े लोग हैं, उनके अंडर में रहती थी। इस वजह से वो कुछ ना कुछ एजेंडा को फुलफिल करती थी और इसके वजह से हम Media में बहुत ज़्यादा बायसनेस भी देखते हैं, जहाँ पर इंफॉर्मेशन को तोड़ मरोड़ के बाकी लोगों तक पहुँचाया जाता था। इस वजह से ये जो मिस इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना है, ये सारी चीज़ें एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस के लिए बहुत ही एक ख़राब चीज़ें बन चुकी है। अब देखते हैं new media technologies and democracy. हमारा जो ये वर्ल्ड है, आज का जो वर्ल्ड है, ये बेसिकली एक टेक्नोलॉजिकल वर्ल्ड है। यहाँ पर हम बहुत सारे टेक्नोलॉजी में बदलाव देखते हैं, खासकर जब ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में हम लोग हैं, यहाँ पर टेक्नोलॉजी में रेवोल्यूशन हम देख पाते हैं। यहाँ पर हम न्यूज़पेपर तो है, साथ साथ टीवी, इंटरनेट, इंटरनेट के साथ साथ इंटरनेट से जुड़ा हुआ बहुत सारे ऐसे चीज़ें आजकल हमारे ज़िंदगी में ऐड हो रही है। जैसे हम लोग अब स्टडी करने के लिए भी इंटरनेट का यूज़ कर रहे हैं, न्यूज़ भी मोबाइल पे ही देखते हैं ज़्यादातर, और इसके साथ साथ हमारा लाइफ में सोशल इन सोशल Media का इन्फ्लुएंस भी बहुत ज़्यादा है, जैसे फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, यूट्यूब, ये सारे सोशल Media का इन्फ्लुएंस भी हम बहुत ज़्यादा देखते हैं। यहाँ पर जब हम डेमोक्रेटिक ऑर्डर की बात करते हैं, इसमें भी जो भी पॉलिटिशियंस है अपना एजेंडा लोगों तक पहुंचाने के लिए ये सारे सोशल Media आजकल यूज़ कर रहे हैं। यहाँ पर इंटरनेट का यूज़ बहुत ज़्यादा किया जा रहा है और इसी वजह से आजकल हम देखते हैं कि लोगों तक इस सोशल Media के ज़माने में इंटरनेट के द्वारा लोगों तक बहुत ज़्यादा मिस इन्फॉर्मेशन भी पहुंच रहा है, जिसके वजह से लोगों में एक तनाव का माहौल है। साथ साथ एक इंसान के पास अलग-अलग तरीके का, वैरायटी के तरीके का इंफॉर्मेशन होता है, उसमें से सही कौन सा है और कौन सा गलत है, इसको चुनने में भी उसको दिक्कत होती है। लेकिन जो भी प्रॉब्लम्स है, ये जो भी प्रॉब्लम्स है या फिर चैलेंजेस है, इसके होने के बावजूद भी सोशल Media आज के टाइम में एक सिग्निफिकेंट रोल प्ले करता है हमारा पॉलिटिकल डिस्कोर्स में, मूवमेंट्स को मोबिलाइज करने में और साथ-साथ जो इलेक्ट्रल आउटकम्स है, यानी कि जो लोग वोट देंगे वो किसको वोट देंगे, ये सारे चीज़ों को इन्फ्लुएंस करने में। हम आजकल देखते हैं कि जो भी पॉलिटिकल पार्टीज है वो लोग कोशिश करती है कि अपना जो एडवर्टाइजमेंट है, अपना जो एजेंडा है, जो लोगों को पहुंचाने का पहुंचाने चाहते हैं, वो सारे अब सोशल Media से ज़्यादा पहुंचाने की बात करते हैं या फिर कोशिश करते हैं। खासकर जब इलेक्शन आता है, आप लोग देखिएगा कि यूट्यूब पे आप लोगों को पॉलिटिकल पार्टीज़ की एडवर्टाइजमेंट मिलेगी। फिर जब इलेक्शन आएगा तब फेसबुक पे भी आप लोगों को एडवर्टाइज मिलेगी। इस तरीके के सोशल Media के द्वारा आजकल लोग ज़्यादा इन्फ्लुएंस्ड है। इस वजह से पॉलिटिकल पार्टीज़ भी इसी का यूज़ ज़्यादा कर रहे हैं। इस वजह से हम डेमोक्रेसी में जो Media है इसका इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा देखते हैं। अगर हमें एक अच्छा डेमोक्रेसी चाहिए, एक अच्छा डेमोक्रेटिक कंट्री चाहिए, तो हमारा Media एक अनबायस्ड Media होना चाहिए। लेकिन आजकल हमारा ये अनबायस्ड Media का जो कॉन्सेप्ट है ये धीरे-धीरे ख़त्म हो रहा है। लेकिन हमारा, हमारे लिए एक अनबायस्ड Media की बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आशा करता है कि अगले टाइम में हम देखेंगे कि कुछ अनबायस्ड जो Media से वो रिपोर्टिंग करेगी और हमारा देश बहुत आगे तरक्की करेगा। तो आज का क्लास यहाँ पर ही ख़त्म करता हूँ। अगर क्लास अच्छा लगा है तो Comment करना और वीडियो को Like और शेयर ज़रूर करना, क्योंकि शेयरिंग is caring. तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए और लोगों में प्यार बांटते रहिए। जय हिंद।